नमस्कार दोस्तों, मैं उपेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Anmol study online. स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस चैनल में। साथियों, आज फिर मैं आपके बीच लेकर आया हूं एक बहुत ही सुंदर एजुकेशनल video जो sceince से संबंधित है दोस्तों। साथियों, आज मैं आपको प्रमुख वैज्ञानिक उपकरण एवं उनके प्रयोग के बारे में बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, यह video सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण साबित होगी। साथियों, तो देर न करते हुए आज की video को शुरू करते हैं। आइए देखते हैं नंबर वन में क्या है, समय मापने का यंत्र। जी हाँ दोस्तों, समय मापने का यंत्र क्रोनोमीटर। साथियों, क्रोनोमीटर का इस्तेमाल पानी के जहाज़ों में सही समय का पता लगाने के लिए किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, क्रोनोमीटर जो है उसका इस्तेमाल पानी के जहाज़ों में सही समय का पता लगाने के लिए किया जाता है। दो नंबर में देखते हैं दोस्तों, उष्मा की मात्रा मापने का यंत्र। उष्मा की माप, मात्रा मापने का यंत्र है कैलोरीमीटर। उष्मा मापी या कैलोरीमीटर जो है एक वैज्ञानिक उपकरण है दोस्तों, जो उष्मामिति में सहायक होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नंबर तीन, दूरी मापने का यंत्र। दूरी मापने का यंत्र को हम लोग कहते हैं ओडोमीटर। क्या कहते हैं? ओडोमीटर। ओडोमीटर क्या करता है, आइए देखते हैं। एक गाड़ी का ओडोमीटर गाड़ी द्वारा निश्चित की गई दूरी को मापता है। गाड़ी द्वारा शुरू से अब तक कितनी दूरी हुआ है, कितनी दूरी तय किया है, यह वह बता देता है, ओडोमीटर बता देता है। आगे बढ़ते हैं, नंबर चार में देखते हैं दोस्तों, वायु की शक्ति और गति मापने का यंत्र। वायु की जो शक्ति और गति है उसको मापने का एक यंत्र है, उसका नाम है एनीमोमीटर। जी हाँ दोस्तों, एनीमोमीटर याद रखिएगा। एनीमोमीटर क्या करता है, हवा की गति को मापने के लिए उपयोग में ये आता है दोस्तों। अभी मैंने बताया वायु की शक्ति और गति को मापने का काम करता है एनीमोमीटर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ध्वनि की तीव्रता मापने का यंत्र। ध्वनि की तीव्रता मापने का यंत्र को हम लोग कहते हैं ऑडियोमीटर। जी हाँ दोस्तों, ऑडियोमीटर ये ध्वनि की तीव्रता को मापता है, ध्वनि की शक्ति की जो तीव्रता है उसको मापता है ये। आगे बढ़ते हैं नंबर छः में, सूर्य की तीव्रता मापने का यंत्र। जी हाँ दोस्तों, सूर्य का जो प्रकाश है उसकी कितनी तीव्रता है उसके मापने का जो यंत्र है उसको कहते हैं एक्टिनो, एक्टिनोमीटर। एक्टिनोमीटर कहते हैं दोस्तों। और हम लोग जानते हैं इसका उपयोग हीटिंग को मापने के लिए किया जाता है। हीटिंग मतलब गर्मी। आगे बढ़ते हैं, ऊंचाई मापने का यंत्र, इसे हम लोग अल्टीमीटर बोलते हैं। अल्टीमीटर।
तो इसका प्रयोग हम लोग विमानों में किया जाता है। अल्टीमीटर का जो प्रयोग है उसका उपयोग विमानों में किया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, विद्युत धारा को एम्पियर में मापने वाला यंत्र। विद्युत धारा जो है, बिजली की जो धारा है, उसको एम्पियर में मापने वाले यंत्र को आमीटर बोलते हैं। इसको हम एमीटर भी बोल सकते हैं। तो आमीटर अथवा एमीटर जो है किसी भी परिपथ की किसी शाखा में बहने वाली विद्युत धारा को मापने का काम करता है। बहुत कम मात्रा वाली धाराओं को मापने के लिए जो युक्ति हम प्रयोग में लाते हैं उसे मिलीमीटर कहते हैं अथवा माइक्रो एमीटर कहते हैं। मिली एमीटर अथवा माइक्रो एमीटर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नंबर नाइन में समुद्र की गहराई मापने वाला यंत्र। अब देखिए आगे हम लोग समुद्र की गहराई, बताइए समुद्र की जो गहराई उसको मापने वाला यंत्र आ गया है, जिसको हम लोग बोलते हैं फैदोमीटर। याद रखिएगा, नाम याद रखिएगा, फैदोमीटर। बहुत ही ज़बरदस्त पॉइंट, बहुत ही ज़बरदस्त सब्जेक्ट पे आज मैं video बनाया हूँ दोस्तों। मिस्टेक नहीं कीजिएगा, मिस नहीं कीजिएगा, पूरा video ध्यान से देखिएगा और अपना ज्ञान अर्जन कीजिएगा। तो फैदोमीटर का क्या काम है? फैदोमीटर का उपयोग हम लोग महासागरीय गहराई मापने में किया जाता है। इसका एक यंत्र जल में होकर जाने वाली ध्वनि तरंगों से ज्ञात वेग का उपयोग करता है। यह जो यंत्र है, कौन यंत्र? फैदोमीटर। यह यंत्र जो है जल में होकर जाने वाली ध्वनि तरंगों से, जल में जो होकर जाने वाली ध्वनि तरंग होते हैं उससे जो ज्ञात वेग का उपयोग करता है। दस नंबर में देखते हैं दोस्तों, वायु की आर्द्रता मापने का यंत्र, जिसे हम हाइग्रोमीटर बोलते हैं। हाइग्रोमीटर, इसकी सहायता से वायुमंडल से व्याप्त आर्द्रता नापी जाती है। वायुमंडल में जो आर्द्रता होती है उसे हम नापने का काम करते हैं हाइग्रोमीटर द्वारा। बहुत से ऐसे पदार्थ हैं दोस्तों जैसे सल्फ्यूरिक अम्ल, कैल्शियम क्लोराइड, फास्फोरस पेंटाऑक्साइड, साधारण नमक आदि, जो जलवाष्प के शोषक होते हैं, हाइग्रोमीटर के द्वारा ये माप करके बता दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, दूध की शुद्धता मापने वाला यंत्र। दूध की शुद्धता, इसे हम क्या कहते हैं? लैक्टोमीटर। जी हाँ दोस्तों, याद रखिएगा, इसका नाम है लैक्टोमीटर। दोस्तों आमतौर पर दूध की गुणवत्ता जांचने के लिए लैक्टोमीटर का हम लोग प्रयोग करते हैं, या फिर रसायनों की सहायता से सब परख परखा जा सकता है इसके द्वारा। लेकिन रसायनों का इस्तेमाल आम लोग नहीं कर सकते हैं ना, तो हम लोग क्या करते हैं, लैक्टोमीटर से सिर्फ दूध में पानी की मात्रा का हम पता कर सकते हैं, इसे सिंथेटिक दूध को नहीं पकड़ा जा सकता है। लैक्टोमीटर जो है, जो सिंथेटिक दूध है उस उसमें कितना अशुद्धि है अथवा कितना शुद्ध है ये हम नहीं पता कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, बारह नंबर में देखते हैं दोस्तों, अत्यंत कम दूरी को मापने वाला यंत्र, जो बहुत ही कम दूरी होता है उसे जब हम मापने का यंत्र को कहते हैं माइक्रोमीटर। जी हाँ दोस्तों, माइक्रोमीटर। माइक्रोमीटर जो बहुत अच्छे माप प्राप्त करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, नंबर तेरह, वायुयान की गति, दिशा और दूरी पता लगाने वाला यंत्र को क्या कहा जाता है? आपके सामने में स्क्रीन पे दिख रहा है दोस्तों रडार, पिक्चर आप देख रहे हैं रडार का, है ना, ऐसा ही रडार होता है। तो रडार जो है वस्तुओं का पता लगाने वाली एक प्रणाली है जो सूक्ष्म तरंगों का उपयोग करती है। इसकी सहायता से गतिमान वस्तुओं जैसे वायुयान, जलयान, मोटर गाड़ियों आदि की दूरी, ऊंचाई, दिशा, चाल आदि का दूर से ही पता चल जाता है। इसके अलावा मौसम में तेजी से आ रहे परिवर्तन, बदलाव का भी पता हम रडार के द्वारा लगा पाते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, समाचार प्राप्त करने वाला यंत्र, मैसेज प्राप्त करने वाला यंत्र जिसे हम टेलीप्रिंटर बोलते हैं। एक टेलीप्रिंटर एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल टाइपराइटर होता है दोस्तों। इसका उपयोग बिंदु से टाइप किए गए संदेशों को भेजने और प्राप्त करने के लिए किया जा सकता है और विभिन्न प्रकार के संचार चैनलों में भी इसका उपयोग, टेलीप्रिंटर का उपयोग हम लोग कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रकाश की तीव्रता मापने वाला यंत्र। जी हाँ दोस्तों, प्रकाश की तीव्रता, प्रकाश की गति कितनी तेज है, उसकी तीव्रता कितनी अधिक है, इसे हम मापने का काम करते हैं फोटोमीटर के द्वारा। फोटोमीटर, फोटोमीटर जो शक्ति को मापता है विद्युत चुम्बकीय विकिरण पराबैंगनी से लेकर अवरक्त और दृश्यमान स्पेक्ट्रम सहित रेंज में। अधिकांश फोटोमीटर एक का उपयोग करके हम प्रकाश को विद्युत प्रवाह में परिवर्तित कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, वायुमंडलीय दाब को मापने वाला यंत्र। जी हाँ दोस्तों, वायुमंडलीय दाब को मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? सामने स्क्रीन पे दिख रहा है दोस्तों बैरोमीटर। जी हाँ, बैरोमीटर कहा जाता है इसे। बैरोमीटर एक ऐसा यंत्र होता है दोस्तों जिसके द्वारा वायुमंडल के दबाव को मापा जा सकता है। वायु दाब को मापने के लिए बैरोमीटर में पानी, हवा अथवा पारा का उपयोग किया जाता है। बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। वायु दाब को मापने के लिए जो बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है उसमें पानी, हवा अथवा पारा का प्रयोग किया जाता है। बैरोमीटर के आविष्कारक कौन थे, यह भी जान लीजिए। बैरोमीटर के आविष्कारक थे इवांगेलिस्टा टोरिसेली। बहुत ही अटपटांग नाम जैसा लगता है, फिर से मैं बता देता हूँ, इवांगेलिस्टा टोरिसेली। आगे बढ़ते हैं, हृदय गति को अभिलेखित करने वाला यंत्र। हृदय गति, हमारे जो हृदय की धड़कन है उसकी गति को बताने वाला यंत्र का नाम है कार्डियोग्राफ। जी हाँ दोस्तों, कार्डियोग्राफ। कार्डियोग्राफ मनुष्य के हृदय की गति को नापने के लिए यूज किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है, प्रयोग में लाया जाता है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, नंबर अठारह, तारों की प्रकाश की तीव्रता मापने का यंत्र।
तारों का जो प्रकाश है, स्टार्स के जो लाइट हैं, उनकी तीव्रता मापने का काम होता है एस्ट्रोमीटर के द्वारा। और आगे बढ़ते हुए देखते हैं नाइनटीन उन्नीस नंबर में रेडियो में उत्पन्न दोष का पता लगाने वाले यंत्र को कहते हैं एवोमीटर। एवोमीटर जो है एक ऐसा वैज्ञानिक उपकरण है दोस्तों, इसका उपयोग हम लोग रेडियो में उत्पन्न दोष का पता लगाने के लिए करते हैं। और आज का जो अंतिम पॉइंट है दोस्तों वो है खान में आग से बचने का उपकरण। जी हाँ दोस्तों, हमारे जो मजदूर लोग होते हैं जो खान के अंदर जाते हैं कोयला अथवा और कोई खनिज को निकालने के लिए, उनकी सेफ्टी के लिए, आग से बचने के लिए एक उपकरण यूज में लाया जाता है, उपयोग में लाया जाता है, जिसे हम कहते हैं डेवी का सेफ्टी लैंप। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, सबसे लास्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं डाला हूँ, डेवी का सेफ्टी लैंप। दोस्तों खनन में फ्लेम सेफ्टी लेंस की जगह सील बंद करने के लिए लव लैंप का उपयोग करते थे पहले दोस्तों। तो बढ़ते हैं अब आगे, कोई पॉइंट तो रहा नहीं साथियों। आगे sceince से एक दूसरे सब्जेक्ट पर मैं video लेकर जल्दी आ रहा हूं आपके बीच। तो साथियों आज आपका यह video कैसा लगा आप कमेंट में अवश्य बताइएगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको हमारी आने वाली नई video आप सबसे पहले देख पाएंगे। और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद, वंदे मातरम।